अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. क्या हाल चाल हैं आप सबके? I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। और जहाँ से मैंने लास्ट टाइम आपको छोड़ा था वहीं से मैंने आप सबको वापस पकड़ लिया है। मैंने आपको बोला था ना कि मैं जा रही हूँ टारगेट। I don't know किस किस ने मेरा लास्ट व्लॉग देखा है, नहीं देखा तो जल्दी से उसको भी देख लें क्योंकि उस पर भी एक बहुत अच्छी सेलिब्रेशन हुई है और इस व्लॉग में भी एक बहुत अच्छी सेलिब्रेशन होने वाली है। तो मैं टारगेट आई थी, मेरी मेरा फेवरेट स्टोर है। यहाँ से कपड़े बहुत अच्छे मिलते हैं, हर चीज़ यहाँ से बहुत अच्छी मिल जाती है, प्राइस अच्छे होते हैं, क्वालिटी अच्छी होती है। तो सबसे पहले तो मेरी नज़र आप सबको पता है कि अलाया के लिए पड़ती है। हालांकि मैं आई थी आरिफ के लिए, उसकी बर्थडे इंशाल्लाह होगी, तो उसके लिए मैंने कुछ नहीं देखा, लेकिन मैं आ गई थी आरिफ के लिए चीज़ें लेने। कुछ चीज़ें तो मैंने ड्राइव अप से ऑर्डर कर दी थी क्योंकि मुझे हीलियम टैंक लेना था और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने ऑर्डर करी थी। आ, लेकिन मैंने सोचा कि अलाया के लिए कुछ ड्रेसेस देख लेती हूँ। यहाँ पे जो ड्रेसेस होते हैं ना वो बहुत प्यारे, बहुत क्यूट होते हैं। काफ़ी ज़्यादा मैंने चीज़ें देखी, लेकिन फिर मैंने दो आ, एक जैसे डिज़ाइन के डिफरेंट कलर के उसके लिए ड्रेसेस लिए थे। और यहाँ पर अब मैं आरिफ के लिए कुछ अच्छा सा गिफ्ट देख रही हूँ। उसको बहुत सारी जो है वो करेक्टर्स अच्छे लगते हैं, आ, लेकिन उसका आजकल जो ध्यान है वो है पॉ पेट्रोल और दूसरा है सुपर हीरोज़। तो उन्हीं से ही रिलेटेड चीज़ें जो है वो मैंने उसके लिए ले ली थी। कुछ चीज़ें मैंने ऑनलाइन ऑर्डर करी हैं डेकोरेशन की, वो मैं आपको घर चल के दिखाती हूँ। रात बहुत हो गई है, ऑलमोस्ट दस सवा दस हो गए हैं। तो अभी मैं जस्ट घर जाऊँगी। घर से बहुत फ़ोन भी आ चुके हैं क्योंकि मैं निकली ही सवा नौ साढ़े नौ बजे थी, तो बस जल्दी जल्दी जो चीज़ें लेनी थी तो उनको मैंने जल्दी से लिया और अब हम जा रहे हैं घर। घर पे मिलती हूँ आपसे और उसके बाद सारी हम लोग इंशाल्लाह प्लानिंग करते हैं। तो घर आने के बाद बच्चे जो हैं वो सो गए थे। यहाँ पर मैंने सोचा कि जल्दी से जो भी मैंने डेकोरेशन ऑर्डर करी है ऑनलाइन वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो मैंने ये सुपर हीरो के पूरी प्लेट स्पून्स वगैरह ऑर्डर किए थे, मतलब पूरा एक पैकेज था, इसके अंदर बलून्स और टेबल कवर, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें थी और अच्छे प्राइस में मिल जाता है जब आप पूरा पैकेज लेते हैं। लेकिन जब आप सेपरेट चीज़ें ऑर्डर करते हैं ना तो बहुत एक्सपेंसिव पड़ता है। और साथ में मैंने ये आ, बड़े ह्यूज बैटमैन, स्पाइडरमैन ऑर्डर कर दिए थे। मैं क्योंकि मैं घर पर ही करूँगी बर्थडे पार्टी, आ, कोई हम लोग हमारे कोई रिलेटिव्स नहीं है और इतने किसी लोगों को जानते भी नहीं हैं, तो अच्छा है कि ना घर पे जब आप बर्थडे पार्टी करें तो अपने बच्चों को खुश करने के लिए बहुत अच्छी डेकोरेशन करें, पिक्चर्स लें, यादगार उनकी बर्थडे सेलिब्रेट करें, क्योंकि बर्थडे जो है वो साल में एक ही बार आती है, तो उसको यादगार बनाना ज़रूरी होता है। तो नंबर थ्री भी मैंने ऑर्डर किया था ऑनलाइन, साथ में ये मैंने बैकड्रॉप ऑर्डर किया था ऑनलाइन। तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है वो मैं ऑनलाइन ही ऑर्डर कर लेती हूँ, आसानी हो जाती है। ये हीलियम टैंक मैंने लिया है, सुबह जो है मैं इससे बलून को फिल कर दूँगी क्योंकि जब आप बाहर से करवाते हैं ना बलून को ब्लो हीलियम गैस वगैरह जो भी आपने फिल करवानी तो वो बहुत एक्सपेंसिव होती है। एक बलून फोर फाइव डॉलर का वो लोग फिल करके देते हैं, तो हीलियम टैंक सही रहता है, थर्टी फोर्टी बलून्स आराम से आप ब्लो कर सकते हैं एट अ टाइम। और ये बैटमैन की मैंने शर्ट ऑर्डर की थी आरिफ के लिए। आ, इसके साथ इसका केप है बैटमैन का, साथ में इसका मास्क दिया हुआ था हुड के साथ, तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। इसमें और भी बहुत सारे करेक्टर्स हैं। ये मैंने वॉलमार्ट से ऑर्डर करी थी, इसके प्राइस अच्छे थे। साथ में मैंने कहा जीन्स का कोई शॉर्ट्स या फिर येलो कलर का शॉर्ट्स कंट्रास्ट करके वो इसको पहना देंगे। तो ये मैं बस घर पर ही रखा हुआ था, घर से ही जो है वो निकल गया था। और साथ में मैंने कैंडल्स ले ली थी। अच्छा, अलाया का भी मैंने आपको बताया था ना कि मैंने उसकी भी डेकोरेशन ऑर्डर करी थी, तो ये काफ़ी अच्छा मैंने फ़्रोज़न का इसका गाउन ऑर्डर किया था। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी, लेकिन जस्ट पहनने में नहीं आया, तो मैंने कहा इसको रख लेती हूँ, फ्यूचर में कभी काम आ जाएगा, क्योंकि उसको प्रिंसेस के कपड़े वगैरह पहनना बहुत अच्छा लगता है। तो ये मुझे बहुत क्यूट लगा था, इसकी स्टिचिंग, इसका डिज़ाइन, इसका केप बहुत प्यारा था। और साथ में प्रिंसेस के ग्लव्स आए थे, एक प्रिंसेस का क्राउन था, काफ़ी अच्छा उसकी स्टिक वगैरह दी हुई थी। और साथ में मैंने अलाया के लिए जो है वो अलग से टियारा भी ऑर्डर किया था। तो होपफुली ये सारी चीज़ें जो है वो मैं फ्यूचर में यूज़ कर लूँगी, लेकिन ये जो प्लेट्स वगैरह डेकोरेशन की चीज़ें हैं ये सब मैं रिटर्न करा दूँगी एक दो दिन में जाकर। तो यहाँ पर मैंने स्टैंड को फिक्स कर लिया है। मेरा ट्राइपॉड ख़राब हो गया था तो मैंने कहा चलो आपको बैक कैमरा से ही दिखा देती हूँ। तो ये जो स्टैंड है ये वैसे तो कपड़ों के लिए यूज़ होता है और बैक ड्रॉप के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। मेरी बहन का था, तो जब वो पाकिस्तान जा रही थी ना तो मैंने उससे ले लिया था। मैंने कहा ये तुम मुझे दे दो, मैं जो हूँ बच्चों की बर्थडेज़ या पिक्चर्स वगैरह खींचूँगी तो उससे ये यूज़ कर लूँगी स्टैंड। और आज ये मेरे यूज़ में आ गया है। आ, मैंने काफ़ी मुश्किल हुई मुझे इसको आ, लगाने में, क्योंकि इसके कोई मेरे पास क्लिप्स वगैरह नहीं थे, तो मैंने टेप कर कर के पिन से इसको एडजस्ट करके जो है वो इसका बैकड्रॉप बना दिया था। और ये स्टैंड भी काफ़ी अच्छा हैवी ड्यूटी था, एडजस्टेबल था, लंबा भी कर सकते थे, छोटा भी कर सकते थे। अब बड़ा मुश्किल हो रहा था कि यार मैं इसको कहाँ पे सेट करूँ। पहले मैंने सोचा कि रूम में पूरा पार्टी का डेकोरेशन कर देती हूँ, फिर मैंने कहा नहीं यार लिविंग रूम ज़्यादा अच्छा लगेगा, लाइट भी अच्छी आएगी सुबह के टाइम। तो फिर मैंने इसको लिविंग रूम में इस तरह से रख दिया था, जहाँ पे आरिफ बैठेगा वहीं पे मैंने इसके पीछे बैकड्रॉप लगा दिया था। अब बाकी की जो चीज़ें थी वो मैं जल्दी जल्दी से आ, सोच रही हूँ कि किस तरह से पहले लगाऊँ, बलून को ब्लो करूँ। फिर मैंने कहा नहीं बलून हम इंशाल्लाह कल सुबह उठकर लगाएंगे, लेकिन फ़िलहाल जो है वो मैं टेबल कवर्स और जो बाकी चीज़ें हैं वो मैं जल्दी जल्दी से फ़िनिश कर देती हूँ। जो हैप्पी बर्थडे बैनर आया था तो उसका मैंने क्या किया कि उससे मैंने कुछ अल्फ़ाबेट्स लिए और आरिफ का पूरा नाम बन गया था हैप्पी बर्थडे के लेटर्स से ही। तो मैंने उसका नाम इस तरह से नीचे लगा दिया था। तो एक DIY मैंने अपने दिमाग से कर लिया। मैंने कहा क्योंकि ऑलरेडी हैप्पी बर्थडे बैनर में लिखा हुआ है तो दोबारा अलग से बैनर लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो अच्छा है कि उसका एक नाम आ जाएगा बैनर पे, तो अच्छा भी लगेगा पिक्चर्स के टाइम। टेबल कवर भी मैंने बिछा दिया है। मैंने कहा ये काम अभी से ही कर देती हूँ ना कि सुबह सुबह बहुत ज़्यादा भाग दौड़ हो जाती है, मुझे केक लाना होता है, फिर बलून भी ब्लो करने हैं, बच्चों को भी रेडी करना होगा, तो रात को ही ये सारे काम जो है वो मैं करके सो जाऊँगी ताकि सुबह मुझे फिर आसानी हो जाए। और ईद के व्लॉग में मैंने आप लोगों को बोला था कि कोई अगर मुझे गेस करके बताएगा कि मैंने आरिफ की थीम क्या रखी है तो उसको मैं कोई प्राइज़ दूंगी और कुछ गिव अवे करूँगी। तो मेजॉरिटी ने तो नहीं देखा था, सिर्फ टेन फिफ्टीन परसेंट ने ही मुझे जवाब दिए थे। तो अब देखते हैं कि कौन विनर होगा और विनर भी मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में अनाउंस करूंगी। एक ने सिर्फ जो है वो बिल्कुल सही जवाब दिया था। मैं इसलिए हमेशा बोलती हूँ कि जब व्लॉग देखा करें तो सही तरह सुन लिया करें, क्योंकि इसमें बहुत सारी मैं जो हूँ चीज़ें ऐसी बताती हूँ और कुछ मैं कभी गिव अवे भी ऐसे अनाउंस कर देती हूँ और गिव अवे इंशाल्लाह फिफ्टी डॉलर का कैश होगा और वो अनाउंस नेक्स्ट व्लॉग में करूँगी इंशाल्लाह। तो सारा काम मैंने ख़त्म कर लिया है, घर भी माशाल्लाह पूरा साफ़ है और टाइम जो है वो अब सवा एक होने वाले हैं। मैंने कहा कि अब चल के अब सोना चाहिए, बहुत मैं थक चुकी हूँ, फिर सुबह सुबह जल्दी उठना होगा और बाकी के काम फिर हम सुबह कर लेंगे। और ये हो गई है नेक्स्ट डे मॉर्निंग। मैं आई थी अपने फेवरेट स्टोर, दूसरे नंबर के जो है डॉलर स्टोर। यहाँ से मैंने एक हीलियम बलून लिया बड़ा सारा, जिस पे हैप्पी बर्थडे लिखा था। और जो मैं उसके लिए गिफ्ट लेकर आई थी ना, मैंने रात को गाड़ी में ही रहने दिए थे। मैंने कहा डॉलर स्टोर जाऊँगी तो मैं कोई गिफ्ट रैपिंग पेपर ले लूँगी, लेकिन मैंने कहा पेपर छोड़ो, इतना लंबा सा मुझे बैग मिल गया था एक डॉलर का, मैंने कहा इसके अंदर ही डाल कर जो है वो उसको दे दूँगी, क्योंकि गिफ्ट रैप करने में इतनी ज़्यादा मेहनत हो जाती है और गिफ्ट भी अच्छा खासा बड़ा है तो काफ़ी ज़्यादा रैपिंग पेपर लगने वाला था और टाइम भी नहीं था मेरे पास। केक भी मैं ले चुकी हूँ हमारी फेवरेट बेकरी से, हवाईयन किंग्स हवाईयन बेकरी से मैंने लिया है हमारा all time favourite paradise cake, बहुत मज़े का होता है। और टाइम भी आप सबके सामने है, मैं टाइम इसलिए दिखा देती हूँ ताकि आप लोगों को पता चलता रहे कि मैं किस किस टाइम क्या क्या कर रही होती हूँ। घर से तो मैं निकल गई थी आठ बजे ही, क्योंकि आज मेरा अपॉइंटमेंट भी था। घर जैसे ही आई तो मैंने बस, क्योंकि बच्चे उठ के बैठे हुए थे, तो मैंने बस जल्दी से हीलियम टैंक निकाला और हम लोगों ने बलून जो है वो ब्लो करना शुरू कर दिए थे। और आज मुझे पता चला कि इस हीलियम टैंक से इतनी आसानी हो गई है ना कि फ़टाफट बलून्स ब्लो हो गए और घर ही घर में जो है वो हम आराम से पूरी अच्छी सी सेटिंग जो है वो बलून्स के साथ कर लेंगे। तो जब भी इस तरह की कोई नई चीज़ हम लोग कर रहे होते हैं या मैं कर रही होती हूँ तो सारे बच्चे मेरे इर्द गिर्द आके बैठ जाते हैं और अपनी अपनी टर्न्स ले रहे होते हैं। तो ये सब इस चीज़ को बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं और सारे काम हम लोग जो है वो बड़ी खुशी खुशी इंजॉय करके कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर आप देख लें मेरी फ़ाइनल टेबल, फ़ाइनल डेकोरेशन, जो कि माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही थी और हम सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। मतलब मुझे यकीन नहीं आता है जब मैं डेकोरेशन कर लेती हूँ, उसके बाद मुझे बहुत खुशी फ़ील होती है और मुझे यकीन नहीं आ रहा होता कि यार ये मैंने ही पूरी डेकोरेशन की है। बात ये होती है कि जब आपके पास चीज़ें सारी मौजूद हो ना तो फिर आप चीज़ों को कहीं भी लगा सकते हैं और अपने माइंड से जब आप बहुत सारी चीज़ें क्रिएट करके सेटअप कर सकते हैं।
ज़रूर बताइएगा comment section में कि आपको मेरी मेहनत कैसी लगी। और अब हम करते हैं केक सेरेमनी। आप भी मेरे साथ शामिल हो जाओ और मेरे बच्चों को अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा।
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle.
Arif, light on करें अली। तो ये थी हमारी छोटी सी प्यारी सी बर्थडे सेलिब्रेशन जो हम सब ने बहुत ज़्यादा इन्जॉय करी थी और बच्चों ने डेकोरेशन पसंद की। आरिफ बहुत ज़्यादा खुश हो गया था, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए था। सबसे ज़्यादा वो खुश तब हुआ था जब उसने अपनी फेवरेट शर्ट देखी थी। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब मेरे बच्चे खुश हो जाते हैं। I think हर माँ ही बहुत ज़्यादा खुश होती होगी जब उसके बच्चे किसी चीज़ से खुश होते हैं। और अब बस मैंने कहा नाश्ते से पहले थोड़ा थोड़ा केक इनको दे देती हूँ, क्योंकि केक जब सामने हो तो इन लोगों से तो बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं हो रहा होता। मतलब कोई भी मीठा इनके सामने हो, ये सबसे पहले तो मीठे भी अटैक करते हैं और उसके बाद ही कुछ और खाते हैं। फिर मैंने अली को बोला कि वो जाकर मैकडॉनल्ड से कुछ ब्रेकफास्ट देकर आ जाएँ, तो मैंने पैन केक्स और हैश ब्राउन्स वगैरह मंगवा लिए थे। साथ में मैंने घर में ना उनको ऑरेंज जूस बना दिया था। तो इस तरह से हमारी बर्थडे पार्टी हो गई थी घर पे, बहुत अच्छी सी। अब्दुल अहद क्योंकि इस तरह का कोई ब्रेकफास्ट नहीं करता है पैनकेक हैश ब्राउन्स टाइप का, तो उसके फेवरेट हैं कैसेडियाज़। मैंने उसको बना के दिए थे कैसेडियाज़ घर पे ही। और अब जो है वो आरिफ के प्रेजेंट ओपन करने की बारी आ गई है। हम सब पूरी फैमिली की तरफ से उसको हमने ये प्रेजेंट दिया था और साथ ही मेरे इन लॉज ने कुछ गिफ्ट्स भिजवाए हुए थे, वो भी मैं आपके साथ जो है वो शेयर करूँगी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये वाला गिफ्ट दिखाती हूँ जो मैंने आ, एक दिन पहले टारगेट से ख़रीदा था। और वैसे तो इसको सुपर हीरोज़ बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसने जो अपनी बर्थडे थीम मांगी थी वो सुपर हीरोज़ थी और जो गिफ्ट था वो मैंने इसको दिखा कर और बता कर ही लिया था, जो कि पॉ पेट्रोल का था। जब मैंने आपसे कमेंट्स में पूछा था कि इसकी बर्थडे थीम क्या होगी तो मेजॉरिटी ने बोला कि पॉ पेट्रोल होगी, लेकिन पॉ पेट्रोल बर्थडे थीम नहीं थी, सुपर हीरोज़ थी। जिन्होंने मुझे आंसर दिया वो भी गलत था, लेकिन वो एक सुपर हीरो का पार्ट था, तो इसलिए मैंने जो है वो उनका आंसर को करेक्ट किया और उनको इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट व्लॉग में गिव अवे दूँगी। बच्चे जो है वो टॉय से खेल रहे थे, मैं बिल्ड भी करके दे रही थी इनके टॉयज़ और साथ ही हम लोगों ने डिनर घर पे मंगवाया था क्योंकि मैं बच्चों को लेकर चली गई थी जंपिंग कराने के लिए। और वापसी पे जो है वो जब अली ने हमें पिक किया तो रास्ते से ही मैंने जो है वो डिनर ले लिया था। और डिनर में हमने अलहमरा से खाना ऑर्डर किया था। इनका खाना बड़ा अच्छा होता है, चिकन टिक्का मसाला, क्योंकि इतना ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होता है, लाइट सा फूड होता है, तो बच्चे भी जो है वो खा लेते हैं, लेकिन होता बहुत मज़े का है। अगर आप लोग एलए में हैं तो अलहमरा रेस्टोरेंट सर्च करिएगा और ज़रूर इनका चिकन टिक्का मसाला ट्राई करिएगा with garlic sauce, hot sauce, मज़ा आ जाता है इस तरह के खाने का। वीक में या एवरी अदर वीक हम लोग इनका खाना ज़रूर खाते हैं, क्योंकि अली को तो क्रेविंग होने लगती है। आ, मैंने कहा चलो थोड़ी सी बाइट ले लेती हूँ, घर बहुत ज़्यादा सड़ रहा था, मैंने कहा पहले मैं घर साफ़ कर लूँ, उसके बाद ही जो है वो सुकून से बैठकर कुछ खाऊंगी, क्योंकि जब सब घर वाले खाना खा लेते हैं ना तो फिर मुझे तसल्ली हो जाती है कि चलो मेरा आधा काम जो है वो ख़त्म हो गया है। तो इस व्लॉग को अब मैं नेक्स्ट डे कंटिन्यू कर रही हूँ। अभी मॉर्निंग हो चुकी थी, बच्चों के स्कूल का टाइम है। मैं और अली जा रहे थे आर्य बलाय को स्कूल छोड़ने के लिए। अब्दुल्लात का स्कूल जो है वो अर्ली मॉर्निंग होता है, लाइक पौने आठ बजे का स्कूल लग जाता है, और आर्य बलाय को हम आराम से नौ बजे तक छोड़ते हैं, क्योंकि मैं घर आती हूँ और उसके बाद इनको रेडी वगैरह करना होता है, लंच वगैरह देना होता है, तो काफ़ी ज़्यादा भाग दौड़ लगी होती है सुबह सुबह। समझ सकते हैं ना आप लोग जिनके बच्चे स्कूल जाते हैं। और बस स्कूल पहुँच गए थे और कोरोना जो है वो फिर से बहुत ज़्यादा फैल रहा है, तो मैं सबको यही बोलूँगी कि सब अपना बहुत ज़्यादा ख़याल रखें, अपने प्यारों का ख़याल रखें, आपके घर में जो लोग रहते हैं उनका भी सोचें, और सबको अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला सबकी हिफाज़त करे, सब बच्चों की हिफाज़त करे। आजकल इतनी ख़राब ख़राब न्यूज़ सुनने को मिलती है ना, मतलब मेरा दिल बहुत ज़्यादा परेशान रहता है जब मैं न्यूज़ सुनती हूँ, और बस दिल से एक ही दुआ निकलती है सब बच्चों के लिए कि बस सब अल्लाह ताला जो है वो बच्चे बड़ों को अपनी हिफाज़त में रखे। अच्छा, तो अब मैं अपनी बर्ड्स को पानी डालने लगी हूँ। वैसे हम लोग इनको खाना भी डाल रहे होते हैं, मैंने अक्सर आपको दिखाया है ना। तो मेरे पास ये जो प्लेट्स रखी हुई मैंने बच्चों के लिए मंगवाई थी, तो अब इसमें काफ़ी ज़्यादा स्टेन लग गए थे, तो मैंने सोचा कि ये बाहर रख देती हूँ, बर्ड्स के काम आ जाएंगी। जब भी पानी ख़त्म हो जाता है मैं इनको वॉश करती हूँ प्लेट्स को, और इसके अंदर जो है वो फ्रेश पानी भर देती हूँ ठंडा ठंडा, क्योंकि गर्मी है और जब परिंदे पानी पियेंगे तो उनके दिल से भी हमारे लिए दुआ निकलेगी, और ये एक तरह से सदका जारिया होता है। और अब इसके बाद मैं रूम में आ गई थी, क्योंकि सुबह बच्चों को स्कूल भेजने के बाद, अपनी बर्ड्स को पानी देने के बाद मैंने सोचा कि मैं साथ ही साथ जो है वो कमरे भी साफ़ सुथरे कर लेती हूँ जल्दी से। और जब पूरा घर साफ़ हो जाएगा ना उसके बाद फिर मैं बैठ के प्लानिंग करूँगी कि मुझे अभी करना क्या है। और पकाने का भी सोचना है, क्योंकि ये तो सबसे बड़ी एक हम सबकी टेंशन होती है कि क्या पकाना है, किस तरह से अपने दिन को जो है वो मैनेज करके चलना है। मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि क्योंकि मैं अकेली रहती हूँ बाहर, और मेरी तरह और भी बहुत सारी लड़कियाँ हैं जो बाहर रहती हैं अपने बच्चों के साथ, घर पे ही होती हैं, तो अगर आप अपने काम को बांट लेना तो काम इतना ज़्यादा जो है वो हम पे बर्डन नहीं लगता है। मतलब एक दिन आपने ग्रोसरी डन कर ली और साथ में लॉन्ड्री भी कर ली, और घर का काम हमेशा रात को अगर आपका लिविंग रूम और आपके बर्तन धुले हुए होंगे ना तो नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है कि पूरा घर साफ़ सुथरा लगता है। जस्ट आपको अपने बेड ही सेट करने होते हैं, उसके बाद इतना ज़्यादा काम फील नहीं होता है। तो मैं अब मेरी रूटीन बना ली है, मैं जितना भी थकी हुई हूँ ना, रात को बर्तन, किचन साफ़ और लिविंग रूम साफ़ करके ज़रूर सोती हूँ।
खैर यहाँ पर अली को खाना था आलू का पराठा। मैंने कहा चलो मेरे पास आलू नहीं बने हुए हैं तो मैं आपके साथ इस आलू की रेसिपी शेयर कर देती हूँ, मतलब आलू के पराठे की रेसिपी शेयर कर देती हूँ। तो मैंने लिया था वन टेबल स्पून ऑयल। आलू जो है वो मैंने दो पहले से बॉयल करके रख दिए हैं साइड में, आपको पैन में नज़र आ रहे होंगे। और जो मैंने ऑयल लिया था उसके अंदर मैंने हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाला है और चॉप्ड हरी मिर्चें डाल दी हैं। साथ ही मैंने इसके अंदर थोड़ी सी चॉप्ड प्याज ऐड कर दी है और अब मैं इसके अंदर मसाले ऐड कर दूँगी, हल्का सा इसको मिक्स कर दूँगी। प्याज जब थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी ना फिर मैं इसके अंदर जो है वो सारे मसाले ऐड कर दूँगी। क्वार्टर टी स्पून के बराबर मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाला है। हमेशा मुझे जो है वो आलू के पराठे में हल्दी थोड़ी अच्छी लगती है ज़्यादा। और पिसी हुई मैंने लाल मिर्च डाली है, आप चाहें तो कुटी भी डाल दें, क्योंकि मैं ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाऊंगी तो मैंने हरी मिर्चें और बिल्कुल एक पिंच के बराबर मैंने इसमें पिसी हुई लाल मिर्च डाली है और बस पिसा हुआ धनिया क्वार्टर टी स्पून के बराबर। और इसको जस्ट मैं हल्का सा मिक्स कर लूँगी और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर चाट मसाला डाल दिया था और सॉल्ट टू टेस्ट। बस ये सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी हैं और जो आलू बॉईल करके रखे थे वो ऐड कर देंगे और हल्का सा मिक्स कर लेंगे। मेरा ये तरीका है आलू के पराठे बनाने का। और कुछ लोग जो है वो आलू को मैश करके उसी के अंदर मसाले वसाले सब ऐड कर देते हैं। सबका अपना अपना तरीका होता है। जो मेरा तरीका है वो जस्ट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, सिंपल सा, इजी सा। और इसको अच्छी तरह से आलूओं को मैं मैश कर लूँगी स्पून की हेल्प से और मिक्स करती रहूँगी ताकि जो मसाला है वो आलूओं में अच्छे से लग जाए। और जब ये मिक्सचर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो जाएगा, मैं एक प्लेट में निकाल कर इसको ठंडा होने के लिए दस मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि जब मैं अपने पराठे बनाऊँ तो ये स्टिक ना हो जाए। और अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा धनिया और थोड़ा सा पुदीना ऐड कर दूँगी क्योंकि इससे जो फ्लेवर है वो और ज़्यादा अच्छा हो जाता है, खुशबू बहुत अच्छी आने लगती है। और बस ये अब डन है बिल्कुल। और अब जो है वो पराठे बनाने की तैयारी करते हैं। मिक्सचर मैंने ठंडा कर लिया था फ्रिज में रखकर और मैंने क्या किया कि दो पराठों का आलू का पराठा बना रही हूँ, मतलब बेस पे मैंने रोटी डाली, उसके ऊपर मैंने फिर आलू लगाया और फिर रोटी डाल के कवर कर दिया। इस तरह क्या होता है कि पराठा अब टूटता भी नहीं है, क्योंकि अगर आप सिंगल पेड़ा लेते हैं और उसमें फिल करके आलू बनाते हैं तो समटाइम्स मेरा तो फट जाता है। और मुझे यही तरीका जो है वो बेस्ट और इजी लगता है। और बस अब आहिस्ता आहिस्ता मैं प्रो हो रही हूँ पराठे बनाने में, आप लोग देख रहे हैं अच्छा सा बन रहा है मेरा पराठा आलू का। आप लोग खाते हैं आलू के पराठे? मुझे तो एवरी अदर डे अब आलू के पराठा बनाना पड़ रहा है अली के लिए, क्योंकि उनको बहुत अच्छा लगता है। उनको अक्सर जो है वो आलू के पराठे की क्रेविंग होती है। उनको लगता है कि हर रोज़ सुबह आलू का पराठा खाने से जो है वो उनको भूख नहीं लगती है, लंच उनका करने का दिल नहीं करता है। तो जब पराठा इतना अच्छा बना हुआ ही था, साथ में मैंने जो है वो मीठा दही रखा था, तो मैंने कहा चलो एक बाइट ले लेती हूँ, पूरा नहीं खाऊंगी लेकिन मेरा दिल करने लगा था।
तो ये था अली का ब्रेकफास्ट, साथ में एक चाय का कप। और यहाँ पर मैं अब आपको दिखा देती हूँ मेरे इन लॉज ने क्या इनको गिफ्ट्स दिए हैं। तो बहुत अच्छे भाई मेरे जेठ ने और मेरी जेठानी ने इनको गिफ्ट्स भेजे हैं जो कि इनको बहुत अच्छे लगे। तो अलाया की ये फ़्रोज़न की वैनिटी है, क्योंकि मैंने उनको बताया था कि उसको प्रिंसेस बहुत अच्छी लगती है, उसको फ़्रोज़न फेवरेट उसके करेक्टर्स हैं, तो उन्होंने एल्सा की ही वैनिटी उसको भेज दी थी। तो इसमें बड़ा अच्छा एलईडी और म्यूज़िक और बहुत अच्छी लगी थी। और आरिफ के लिए उन्होंने ये पा पेट्रोल का टावर भेजा था जिस पे काफ़ी ज़्यादा लाइटनिंग थी और एलिवेटर वगैरह सब लगा हुआ था, काफ़ी अच्छी थी ये भी। और हमने जो आरिफ को गिफ्ट दिया था वो भी सामने रखा हुआ है। तो दोनों के दो दो प्रेजेंट्स आए थे। अलाया के तो मैंने दोनों खोल दिए हैं, लेकिन आरिफ की अभी स्टिल मैंने एक पैक करके रखी हुई है, क्योंकि मैंने कहा वो फ्यूचर में खोल दूँगी, अभी इतने प्रेजेंट काफ़ी हैं, क्योंकि मुझे ज़्यादा क्राउडेड जो है वो लिविंग रूम अच्छा नहीं लगता है। और अलाया के लिए उन्होंने ये भी एक एल्सा डॉल भेजी थी जो जिसमें आप इसके हेयर स्टाइल वगैरह बना सकते हैं। तो दोनों के जो प्रेजेंट्स हैं वो उनको बहुत अच्छे लगे थे। और जो आरिफ की स्कूटर है वो मैंने स्टिल पैक करके साइड पे रखी हुई है, ताकि कुछ महीने कुछ हफ्तों बाद मैं उसको खोल कर दे दूँ एक नया गिफ्ट, इसीलिए मैंने इसको साइड में ही रहने दिया है। तो बस यहीं पे करती हूँ आज का व्लॉग एंड I hope कि आज का व्लॉग पार्टी आप लोगों ने एंजॉय की होगी। अगर व्लॉग अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। अपना रखिएगा बहुत ज़्यादा ख्याल, मुझे रखिएगा अपनी दुआ में याद। Thank you all so much for watching. Bye, अल्लाह हाफिज़।